Hi guys, so last video में हम लोगों ने direct and indirect spotting errors का ख़त्म किया था। तो आज के वीडियो के एंड में आपको एक पेपर मिल जाएगा जिसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो and try and solve them. So आज मैं क्या बात करने वाला हूँ, जो भी हमने पहले सात वीडियो में किया था उसको जल्दी से रिकैप करेंगे और मैं आपको एक पेपर दे दूंगा। उस पेपर को आप लोग सॉल्व कर दीजिएगा, आंसर्स मेरे को कमेंट में दे दीजिएगा एंड अगले वीडियो में मैं उस पेपर को सॉल्व कर दूंगा आप लोगों के लिए, so that you can check कि आपके कितने क्वेश्चंस ठीक थे और कितने क्वेश्चंस गलत थे, राइट। सो अब डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट की जब मैं बात करता हूँ एंड बिफोर दैट अगर मैं स्पॉटिंग एरर्स की बात करता हूँ तो सबसे मेजर प्रॉब्लम बच्चों को क्या आती है, मेरे ऑलमोस्ट हर स्टूडेंट मुझसे पूछता है कि सर स्पॉटिंग एरर्स में क्या फ्लो होगा, किस तरह से पता चलेगा हमें कौन सी गलती करनी है, कैसे ढूंढना है and so on. So there are certain chapters जिनकी आपको क्लियर कट हिंट मिलती है। तो अगर आपको हिंट मिलती है तो आपको पता चल जाएगा कि इस चैप्टर में या इस क्वेश्चन में उस चैप्टर की गलती हो सकती है। तो direct indirect is one of those chapters जहां पे एग्जामिनर आपको साफ साफ स्पॉटिंग एरर्स में बताएगा कि ये डायरेक्ट एंड indirect speech है। तो आपको क्वेश्चन पढ़ते ही अगर ये समझ में आ गया कि ये डायरेक्ट एंड indirect speech है तो आप एक बार उसमें डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट की गलतियां देखेंगे। तो सबसे पहले लेट्स क्विकली टॉक अबाउट कैसे पता चलेगा। So guys, direct and indirect speech का इस्तेमाल किस लिए होता है? डायरेक्ट एंड indirect speech का इस्तेमाल होता है जब हमें मैसेज देना होता है। तुमने मुझसे कुछ कहा, मैंने तुमसे कुछ कहा, उसने हमें बताया, आपने तो कल कहा था कि ये चैप्टर भी कराओगे, तुमने कल कहा था कि ये चैप्टर कैसे होगा। So all that is direct and indirect speech. जब भी मैं मैसेज दे रहा हूँ, ठीक है, आपने मुझे बताया कि मैं कल नहीं आऊँगा और यही बात मैं आगे किसी और को बता रहा हूँ, मैं कहूँगा उसने मुझे बता दिया है कि वो कल नहीं आएगा। तो ये हो गया गिविंग मैसेजेस। सो जैसे ही आप मैसेज दे रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, आप direct and indirect speech use कर रहे हैं। अब डायरेक्ट एंड indirect speech की उस क्वेश्चन में गलती हो सकती है। तो हमारे को हिंट क्या मिलता है, अगर किसी भी तरह से मैसेज पास ऑन हो रहा है तो वो इनडायरेक्ट और direct speech का क्वेश्चन हो सकता है, राइट। नाउ direct speech में यूजुअली हम यूज करते हैं सेड, ठीक है। तो indirect speech और direct speech में अच्छी बात क्या है, अगर direct speech है तो हमें गलतियां नहीं ढूंढनी है स्पॉटिंग एरर्स में। direct speech में गलतियां होंगी टेंसेस की, ठीक है, गलतियां होंगी आसान सी, जैसे सेड दैट लिखना है कि सेड टू मी लिखना है कि सेड टू लिखना है। तो आपको indirect speech में ज़्यादा गलतियां मिलेंगी, direct speech में गलतियां मिलेंगी ही नहीं। direct speech का अगर क्वेश्चन है तो आपको उसमें बेसिक गलती क्या मिलेगी, टेंसेस वगैरह की। लेकिन जैसे ही indirect speech में हो गया वो, तो indirect speech में हमारे को गलतियां मिलेंगी। तो सबसे पहले आपको indirect speech पता कैसे चलेगा? indirect speech होगा जब मेरे को एग्जाम में सेड लिखा हुआ है, asked, told, ordered and so on. एक चीज़ ध्यान रखिएगा, स्कूल्स में हमने जो पढ़ा है और जो स्पॉटिंग एरर्स में आता है, स्पॉटिंग एरर्स में बहुत सारे रूल्स याद रखने की ज़रूरत है नहीं। तो पहला चीज़ जो आपको ध्यान रखना है कि अगर मैं इन सबको प्रेजेंट टेंस में लिखता हूँ, से, आस्क, टेल, ऑर्डर, तो ये indirect speech तो होता है, लेकिन इसमें मेरे को गलतियां नहीं आती क्योंकि इसमें हम टेंस चेंज नहीं करते। इसमें मैं प्रेजेंट, फ्यूचर और पास्ट तीनों टेंसेस लिख सकता हूँ। तो indirect speech अगर पास्ट टेंस में है तो ही उसमें स्पॉटिंग एरर्स में ज़्यादा गलतियाँ आती हैं, राइट गाइस। प्रेजेंट टेंस में indirect speech की गलती नहीं होगी, वो वापस टेंसेस की गलती हो जाएगी। सो indirect speech इसलिए हम लोग केवल लिमिटेड चीज़ें याद रखेंगे स्पॉटिंग एरर्स में, सेड, आस्क, टोल्ड या कोई भी ऐसा शब्द जो मैसेज दे रहा है और पास्ट टेंस में है, उन सबको मैं indirect speech की गलतियों में मानूंगा। उसके बाद जब मैं indirect speech की गलतियों की बात करूंगा तो मुझे याद रखने हैं रूल्स। तो केवल दो या तीन रूल्स हैं। सो गाइस, रूल्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन स्पॉटिंग एरर्स में क्योंकि मुझे यही नहीं पता है कि direct speech क्या थी, केवल मेरे पास एक सेंटेंस है, तो केवल दो रूल्स हैं, प्रेजेंट और past tense, present of, sorry guys. So guys, जब direct speech की बात करते हैं और indirect speech की बात करते हैं तो indirect speech के केवल दो रूल्स होते हैं, प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस नहीं लग सकता और क्वेश्चंस नहीं पूछ सकते। अब क्वेश्चंस में किस तरीके के वेरिएशंस आएंगे, ऑर्डर्स में किस तरीके के वेरिएशंस आएंगे, वो आप पास्ट वीडियोस में देख चुके हो, मैं उसमें ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं करूंगा, राइट। सो प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस होगा तो गलत, क्वेश्चन पूछा होगा तो गलत। अब येस नो क्वेश्चन में इफ लगता है, ऑर्डर्स में टू लगता है, वो सब आपको पता होगा क्योंकि आप अभी तक वीडियोस देखते हुए आ रहे होंगे, right. So no present and future tense, that is where majority of our questions come from. अगर आप पास्ट ईयर्स देखोगे, indirect speech का मेजर क्वेश्चन यहीं पे सॉल्व हो जाता है, राइट। एक एग्जाम्पल कर लेते हैं, he told me he will study. तो अब अगर मैं he told me he will study की बात कर रहा हूँ तो सिंपली मैं विल को गलत कर दूंगा क्योंकि विल की जगह वो डालना चाहिए। So he told me he will study, तो विल नहीं आ सकता, that is all. So guys, video के लास्ट में आपको एक क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा जिसको आपने सॉल्व करना है, एंड उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आंसर्स की बात करेंगे। Thank you guys.